आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Engineer's Coach में। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, इस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि जो Wall plaster की thickness होती है, जो ब्रिक मेसनरी पे हम लोग वॉल प्लास्टर करते हैं, उसकी thickness कितनी रखनी चाहिए अंदर की दीवारों पर, बाहर की दीवारों पर। तो आज हम इस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि और भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहें, सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड, इंटीरियर डिज़ाइनिंग से रिलेटेड, प्लम्बिंग से रिलेटेड। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं इंटीरियर वॉल की। इंटीरियर वॉल पे जो प्लास्टर करते हैं, जो अंदर की दीवारों पर प्लास्टर करते हैं, उसकी thickness कितनी रखनी चाहिए। जो मिस्त्री होता है वो जिस साइड से ईंटों की जो ब्रिक मेसनरी करता है, ईंटों को जोड़ता है, तो वो वाला जो साइड रहता है वो बहुत ही स्मूथ रहता है। जैसे कि आप अभी देख सकते हो एकदम लेवल में होता है। तो उसका जो प्लास्टर का thickness है जो रिकमेंडेड है वो 12 mm है। तो आप 12 mm का इंटरनल में प्लास्टर कर सकते हो। जो इंटीरियर वॉल होती है, अंदर की दीवारें, तो उस पर 12 mm का प्लास्टर रिकमेंडेड है। अब बात करते हैं एक्सटीरियर वॉल पे। जो एक्सटीरियर वॉल होती हैं, बाहर की दीवारें जो होती हैं, तो वहाँ पे जो ब्रिक मेसनरी रहती है वो एक लेवल में नहीं रहती। क्यों नहीं रहती है? जो ब्रिक्स आती हैं, जो ईंटें होती हैं, उनका जो शेप, साइज़ कह सकते हैं, साइज़ एकदम एक्यूरेट नहीं होता है सबका, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, जिसके वजह से जो दूसरी साइड रहती है वो रफ़ हो जाती है, उसमें सीमेंट निकला रहता है, कहीं गैप रहता है। तो ऐसे में क्या होता है, वहाँ पे हमें प्लास्टर की thickness थोड़ी ज़्यादा रखनी पड़ती है। तो जैसे अभी आप ये देख रहे हो स्क्रीन पे, तो यहाँ पे देख रहे हो कि बहुत ही रफ़ सरफेस है। तो यहाँ पे जो बाहर की दीवारें हैं उस पे जो हमारा प्लास्टर स्टार्ट होगा वो 15 mm से स्टार्ट होगा, 15 mm से, 15 mm, 18 mm, 20 mm, फिर 25 mm तक ये जाता है। लेकिन जो रिकमेंडेड है वो आप 15 से 18 रख सकते हैं। कोशिश ये करें कि जब कभी भी ब्रिक मेसनरी कराएं तो जो दूसरी साइड हो, जिस साइड पे मिस्त्री खड़े होकर काम करता है, उसकी जो अगली साइड हो, वहाँ पे जो सीमेंट निकला हुआ रहता है उसको बढ़िया से तुरंत साफ़ करा लीजिए कि आपकी जो प्लास्टर की thickness है वो कम रहे। अभी जो यहाँ पे अब प्लास्टर के बाद आपको अगर पुट्टी लगाना है तो पुट्टी का कैलकुलेशन कैसे करें कि घर में कितने केजी पुट्टी लगनी है, तो वो यहाँ से देखिए। फिर अगर आपको पुट्टी नहीं कराना, आप चाहते हो सस्ता पेंट करा लें डायरेक्ट, तो वो यहाँ से देखिए कौन कौन से पेंट्स अवेलेबल है मार्केट में जो बिना पुट्टी के लगाए जा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.